हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे और आप देख रहे हैं 2Pi classes. बच्चों, motion चैप्टर को हम लोग s chand book से सॉल्व कर रहे थे। पेज नंबर 39 क्वेश्चन नंबर 6 से यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। बट इसके पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि motion NCERT solutions by 2Pi classes YouTube पे टाइप करिए तो एनसीईआरटी का पूरा प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। और यूट्यूब पे आप टाइप करिए motion NCERT exemplar solutions by 2Pi classes तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का भी सॉल्यूशन मिल जाएगा। और s chand के इसके पहले के अगर आपको सॉल्यूशन देखने तो यूट्यूब पे टाइप करिए s chand solutions motion chapter by 2Pi classes, ठीक है। तो इसका प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, इसके पहले के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, ठीक। अब आइए बच्चों क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 कह रहा है what does the slope of speed time graph indicates, ठीक है। अब देखिए इसको बहुत ईजिली मैं आपको बताता हूं, एक speed-time graph हम बना लेते हैं, ठीक है, सिंपल सा speed-time graph. देखिए ये इस तरीके से, ये वाई एक्सेस पे क्या किया हमने, स्पीड लिया और एक्स एक्सेस पे हमने टाइम लिया, ठीक है ना। मान लीजिए टाइम 1 2 3 4 5 सेकेंड इस तरीके से, और यहाँ वाई एक्सेस पे हमने स्पीड लिया, ठीक है ना। अब टाइम की यूनिट होती है सेकंड, एस का मतलब सेकंड, और स्पीड की यूनिट होती है मीटर पर सेकंड, ठीक है बच्चों। अब ध्यान से चेक करिए जरा, मान लीजिए कि 1 सेकंड पे स्पीड कितनी है, 5, ठीक है। 2 सेकंड पे स्पीड कितनी हो गई, 10, ठीक है। 3 सेकंड पे स्पीड कितनी हो गई, 15, इतना काफी होगा, ध्यान से चेक करिए। या 4 सेकंड पे कितनी हो गई, 20, ये लीजिए, ठीक। सो 1 सेकंड पे हो गई 5 मीटर पर सेकंड, 2 सेकंड पे चेक किया तो स्पीड है 10 मीटर पर सेकंड, 3 सेकंड पे चेक किया तो स्पीड है 5 मीटर, 15 मीटर पर सेकंड, 4 सेकंड पे चेक किया तो स्पीड है 20 मीटर पर सेकंड, ठीक। तो ये इस तरीके से, ये देखिए straight line एक ग्राफ है, ठीक है। ये uniform acceleration को बता रहा है, ये motion uniform acceleration को बता रहा है। uniform acceleration का मतलब इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में स्पीड इक्वली इंक्रीज कर रही है। देखिए हर एक, हर एक सेकंड में, 1 सेकंड में 5, नेक्स्ट 1 सेकंड में 5 और बढ़ गई तभी तो 10 हो गई, ठीक है। नेक्स्ट 1 सेकंड में 5 और बढ़ गई तभी तो 15 हो गई, ठीक है ना। ये देखिए 1 पे 5, 2 पे 15 और 3 पे, सॉरी 2 पे 10 और 3 पे 15 एंड सो ऑन टू 4 पे क्या हो गया, 20। अब देखिए ये speed-time graph है। अब स्लोप का क्या मतलब होता है बच्चों, ठीक, ये मैं आपको बताना चाहता हूं, ठीक है। स्लोप का क्या मतलब होता है, सो स्लोप से इसको थोड़ा सा हटा देते हैं यहां से, ओके। देखिए बहुत सारे बच्चों को स्लोप का नहीं मतलब पता है, तो स्लोप का ये मतलब होता है कि ये जो speed-time graph आया है, ये जो लाइन आप देख रहे हो ऐसे straight line, हालांकि uniform acceleration का ग्राफ है, इसी से सिंपली तरीके से हम आपको बताते हैं, ठीक है। ये देखिए ये जो speed-time graph है ना, ये एक्स एक्सेस के साथ यानी कि time axis के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये देखिए यही क्या है, स्लोप है। अब ये एंगल कैसे निकाला जाता है, तो ये एंगल निकाला जाता है, मैं आपको बताता हूं कैसे निकाला जाता है, ध्यान से चेक करिए। देखिए कुछ नहीं करना है आपको, मान लीजिए कि ये देखिए 3 सेकेंड में आपने स्पीड चेक करी तो 3 से वाई एक्सेस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करिए, ये इस तरीके से, और ये एक ट्रायंगल तैयार हो जाएगा, और ये एंगल है थीटा, कितना, थीटा, ठीक है। इस थीटा एंगल को ही हम क्या बोलते हैं, स्लोप। मतलब ये वाली लाइन एक्स एक्सेस से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कितना एंगल बना रही है, यही क्या होता है, स्लोप होता है, ठीक। अब देखिए स्लोप निकालने का तरीका सिंपल सा है, मैं आपको बताऊं।
स्लोप निकालने का तरीका सिंपल सा है, कुछ नहीं करना आपको। जो ट्रायंगल आपको दिख रहा है उसमें आप क्या करोगे, परपेंडिकुलर बाय बेस, क्या कर दोगे, परपेंडिकुलर बाय बेस, ओके। तो ये देखिए ये क्या है, परपेंडिकुलर, और ये क्या है, बाय बेस, ठीक। तो परपेंडिकुलर कितना है, 15 है, चेक कर लीजिए। ये मान लीजिए ट्रायंगल ए बी सी हमने लिया, ठीक, ये ट्रायंगल ए बी सी हमने लिया, तो परपेंडिकुलर कितना है, ए बी है, और बेस कितना है, ये वाला पॉइंट बी है, ठीक, बी सी है। तो स्लोप कितना हो जाएगा, ए बी बाय बी सी। अब अगर आप ध्यान दोगे, ठीक, तो ए बी, ए बी क्या है, ये देखिए ये ए बी की लेंथ कितनी है, तो जवाब है ए बी की लेंथ है 15। ये देखिए ये ओरिजिन है 0, 0 से लेके 15, जितना ये है ये उतना ही तो ये है, ठीक। तो 15, अब 15 क्या यूनिट के साथ लिखो तब आपको पता चलेगा, 15 मीटर पर सेकंड। क्यों? क्योंकि वाई एक्सेस पे स्पीड आ रहा है और ये 15 क्या है, 15 मीटर पर सेकंड है, क्योंकि स्पीड की यूनिट मीटर पर सेकंड है, divided by B C. B C क्या है, ये देखिए बी से सी तक क्या है, बी से सी तक है 1 2 3, 3 क्या सेकंड, 3 सेकंड, ओके। अब यहाँ पे ध्यान से चेक करेंगे बच्चे, ध्यान से, ये वाला सेकंड आएगा और नीचे मल्टीप्लाई करेगा, थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव अपॉन वन क्या होता है 5, और यहाँ से आ जाएगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर, क्योंकि ये वाला सेकंड आएगा नीचे मल्टीप्लाई करेगा, सेकंड इंटू सेकंड क्या होता है सेकंड स्क्वायर, तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर आया आंसर। यानी कि मीटर पर सेकंड स्क्वायर कौन सी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट होती है, एक्सेलरेशन की, याद है भाई, कौन सी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट, अ, मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है, एक्सेलरेशन की। यानी कि जब आपने स्लोप निकाला, ठीक, तो जब आपने यहाँ यूनिट भी रख के देखा तो यूनिट आ गई एक्सेलरेशन की, ठीक। इसका मतलब जो स्लोप होता है, किसका स्लोप, speed-time graph का स्लोप, किसका स्लोप निकाला आपने, speed-time graph का स्लोप। तो जो speed-time graph का स्लोप है वो किसको बताता है, एक्सेलरेशन को बताता है। कैसे पहचानता हूं मैं, अगर आपने लास्ट के वीडियोस हमारे देखे हो तो मैं यूनिट की हेल्प से पहचानता हूं, चाहे वो एरिया अंडर द कर्व पूछे, चाहे वो स्लोप ऑफ द कर्व पूछे, स्लोप ऑफ द ग्राफ पूछे, हर एक बार मैं यूनिट की हेल्प से यूनिट निकाल लेता हूं मैं ग्राफ से, और मुझे पता चल जाता है कि भाई कौन सी फिजिकल क्वांटिटी को ये बता रहा है। तो देखिए यूनिट निकाल ली मैंने, मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ गया, और मीटर पर सेकंड स्क्वायर किसका यूनिट होता है, एक्सेलरेशन का। इसका मतलब speed-time graph का जो स्लोप है वो किसको बताता है, तो जवाब है वो बताता है एक्सेलरेशन को, ठीक। तो ये जो भी बॉडी का motion यहाँ पे दिया उसका acceleration कितना है, 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और है भी acceleration उसका 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। acceleration का मतलब क्या होता है, चेंज इन स्पीड या चेंज इन velocity. और हम यहाँ मान के चल रहे हैं, जो टीचर्स अगर वीडियो को देख रहे हो तो हम यहाँ मान के चल रहे हैं कि बॉडी straight लाइन में चल रही है, तो बॉडी straight लाइन में चल रही है तो जो उसकी स्पीड है straight लाइन में एक तरफ से दूसरी तरफ चल रही है, बस डायरेक्शन नहीं चेंज कर रही। मान लो ए से बी की तरफ चल रही है बॉडी, ठीक है। straight लाइन में जब motion होता है एक ही डायरेक्शन में, तो जो स्पीड होती है वही velocity होती है, ठीक। तो यहां पर acceleration 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आने का ये मतलब है कि 5 मीटर पर सेकंड पर सेकंड, यानी कि हर एक सेकंड में स्पीड या फिर velocity में कितना चेंज आ रहा है, 5 मीटर पर सेकंड का, जाके ग्राफ में देख लीजिए, ठीक है। फर्स्ट सेकंड में चेक किया तो 5 मीटर, सेकंड सेकंड में चेक किया तो 10, 1 सेकंड से 2 सेकंड के बीच में 1 सेकंड का इंटरवल है, और इस 1 सेकंड के इंटरवल में स्पीड कितनी इंक्रीज कर रही है, 5 से, 5 थी 10 हो गई, 10 थी 15 हो जाएगी। तो हर एक 1 सेकंड में स्पीड पर सेकंड में स्पीड या फिर velocity 5 मीटर पर सेकंड के रेट से इंक्रीज कर रही है, यानी कि ये accelerated motion का यानी कि ये सॉरी यानी कि speed-time graph का जो स्लोप है वो आपको क्या बताता है, acceleration के बारे में बताता है। तो ये आंसर लिख दीजिए, the slope of a speed time graph indicates acceleration. देखिए रटिए नहीं किसी भी क्वेश्चन को, याद करने की कोशिश मत करो, देखो कि ग्राफ क्या कहना चाहता है, ठीक है, उसको कॉपी पे बना के देखो, उस नॉलेज को डाइजेस्ट करो, तब आपको अच्छी तरीके से हमेशा के लिए याद हो जाएगा। ओके, नोट कर लीजिए। Now students question number 7, what does the slope of distance time graph indicate. ये देखिए एक distance-time graph बनाते हैं हम, लेट अस से यहाँ पे टाइम है, ओके, और ये वाई एक्सेस पे क्या है, डिस्टेंस है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे क्या है, डिस्टेंस है। अब इसका स्लोप निकालना है। स्लोप क्या होता है, देखिए ये 1 सेकेंड, ये 2 सेकेंड, टाइम को हमने सेकेंड में लिया है, और ये 3 सेकेंड, ये 4 सेकेंड, इतना काफ़ी है, ठीक है। मान लो 1 सेकेंड पे जो डिस्टेंस है वो 5 मीटर की है, ठीक है। 2 सेकंड पे चेक किया बॉडी 10 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर चुकी है, 3 सेकंड पे चेक किया बॉडी 15 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर चुकी है, 4 सेकंड पे चेक किया तो बॉडी 20 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर चुकी है। डिस्टेंस चल रहा है मीटर में, डिस्टेंस का यूनिट मीटर और टाइम का यूनिट सेकंड, ठीक। अब देखो 1 सेकंड पे कितना था, 5, 2 सेकंड पे कितना डिस्टेंस था, 10, 3 सेकंड पे कितना था, 15, ठीक, 4 सेकंड पे कितना था, 20। तो ये आप ग्राफ ड्रॉ करोगे इस तरीके से तो straight line आ जाएगा। अब देखिए इस कर्व का, ये जो कर्व है या फिर ग्राफ है किसका, distance-time graph का जो डिस्टेंस वर्सेस टाइम का जो ग्राफ है, ठीक, ये रहा, straight line है, क्योंकि ये uniform motion का जस्ट मैंने इजीली एक ग्राफ बनाया ताकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है ना। तो देखिए स्लोप का मतलब होता है कि ये जो ग्राफ है distance-time graph का, ये एक्स एक्सेस के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये देखिए ये थीटा, ये जो एंगल है इसको ही हम क्या बोलते हैं, स्लोप बोलते हैं, ठीक। ये जो ग्राफ है इसने एक्स एक्सेस के साथ यानी कि time axis के साथ कितना एंगल बनाया, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कितना एंगल बनाया है, यही क्या है, ये ऐसा वाला एंगल, इसी को हम स्लोप बोलते हैं। अब इसको स्लोप को निकालने का तरीका क्या होता है, मान लीजिए कोई भी टाइम इंटरवल ले रहे हो आप, कोई भी, मान लो 3 ले रहे हो, ठीक है, तो 3 से क्या करना है आपको, वाई एक्सेस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करनी है, यहाँ आपको ए मिलेगा, ये आपका बी है और ये आपका सी है, तो आपको एक ट्रायंगल मिल जाएगा, ट्रायंगल ए बी सी, जो कि राइट एंगल ट्रायंगल है, यहाँ 90 है, ठीक है ना। अब इसका स्लोप निकालने का सिंपल सा तरीका होता है, ये देखिए स्लोप, स्लोप का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर बाय बेस, याद रखिएगा। तो परपेंडिकुलर कितना है, ए से बी तक ए बी, ठीक, ये लीजिए, और बेस कितना है, बेस है बी सी, ठीक। अब ये जो परपेंडिकुलर है ए बी, ये कितना है, इसकी लेंथ ए से बी तक कितनी है, तो जवाब है इतनी है। ये देखिए ना, आमने सामने इक्वल हो जाएगा, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करो ये, तो ए बी की लेंथ इतनी हो जाएगी, ये 0 से लेके 15 तक, यानी कि 15, 15 क्या मीटर, यूनिट जरूर लिखिएगा, 15 मीटर, ठीक, क्योंकि वाई एक्सेस पे डिस्टेंस को दिखाया है और डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस का यूनिट क्या होता है, मीटर, ठीक, डिवाइडेड बाय बी सी, ये देखिए बी सी, बी सी कितना है, 3, 3 क्या सेकेंड, ओके, क्योंकि ये time axis है, तो ये हो जाएगा 3 सेकेंड। अब 3 वन ज़ा 3 फाइव ज़ा, तो यहाँ से आंसर आ जाएगा 5 और यूनिट क्या बच गया, मीटर पर सेकेंड, ओके। तो स्लोप निकालते टाइम आप बस यूनिट का ध्यान रखो, आपको पता चल जाएगा कि दिए गए ग्राफ का स्लोप क्या बता रहा है। तो देखिए मीटर पर सेकंड आंसर आ रहा है। अब मीटर पर सेकंड कौन सी फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट होता है, एक तो वेलोसिटी का और दूसरा हमको पता है कि velocity का यूनिट भी क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। velocity की एसआई यूनिट मीटर पर सेकेंड और speed की एसआई यूनिट भी क्या होती है, मीटर पर सेकेंड। अब इन दोनों में से कौन सा आंसर देंगे, तो जवाब है अगर वो डिस्प्लेसमेंट वर्सेस टाइम देता है तो हम velocity पे टिक करते हैं, और अगर डिस्टेंस वर्सेस टाइम देता है तो हम speed बताते हैं। और डिस्टेंस वर्सेस टाइम दिया हुआ है क्योंकि speed क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम, और velocity क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, ठीक। इसलिए हम बताएंगे क्या कि slope of distance time graph हमको क्या देता है, speed के बारे में बताता है, ठीक। तो क्योंकि यूनिट आ रही है speed की, क्या निकालने पे, स्लोप निकालने पे। किसका स्लोप निकालने पे, डिस्टेंस और डिस्टेंस वर्सेस टाइम ग्राफ का स्लोप निकालने पे। speed की यूनिट आ रही है इसलिए हम आंसर में लिखेंगे the slope of a distance time graph indicates speed. Okay students, हमेशा ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन को याद करने की कोशिश मत करिए, ग्राफ बना के देख लीजिए, एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिए, आपको हमेशा के लिए हो जाएगा याद। ओके, सो नोट कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है give one example of motion where an object does not change its speed but direction of the motion changes continuously. तो बच्चों ये बहुत इजी क्वेश्चन है, देखिए मैं आपको एक बार शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये कोई सर्कुलर पाथ है, ओके, और इस सर्कुलर पाथ में कोई बॉडी, कोई ऑब्जेक्ट ये motion कर रहा है ऐसे, मान लो क्लॉकवाइज ऐसे, ठीक। और इस सर्कुलर पाथ पे ये जो ऑब्जेक्ट motion कर रहा है, अगर ये constant speed से motion कर रहा है, कैसे motion कर रहा है, constant speed से, ठीक है, यानी कि speed नहीं चेंज हो रही है, ठीक है ना। लेट अस से speed है इसकी कुछ भी मान लो, लेट अस से 10 मीटर पर सेकंड, ओके, यानी कि ये ऑब्जेक्ट पॉइंट ए से चलना शुरू करता है और 10 मीटर पर सेकंड की constant speed से चल रहा है, यानी कि हर एक सेकंड ये 10 मीटर की डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। एक सेकंड में 10 मीटर, नेक्स्ट वन सेकंड में 10 मीटर, ये path length, okay, next one second में 10 metre and so on to next one second में 10 मीटर, ठीक है। तो हर एक सेकंड में ये 10 10 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, तो इसकी speed constant है, ठीक। लेकिन इसकी डायरेक्शन लगातार चेंज हो रही है, यानी कि इसकी velocity लगातार चेंज हो रही है। ओके स्टूडेंट्स, अब इस बॉडी की जो कि इस सर्कुलर पाथ में constant speed के साथ motion कर रही है, इसकी डायरेक्शन कैसे निकालते हैं? तो मान लो ये बॉडी क्लॉकवाइज motion कर रही है ऐसे, तो आपको क्या करना है, अगर मान लो ये वाले पॉइंट पे इसकी डायरेक्शन निकालनी है पॉइंट बी पर, ओके, तो हमें कुछ नहीं करना है, हमें हमें एक टेंजेंट ड्रॉ करना है। क्या ड्रॉ करना है, टेंजेंट। याद रखिएगा, अगर कोई बॉडी सर्कुलर पाथ पे constant speed से motion कर रही है तो उसकी डायरेक्शन हम कैसे निकालते हैं, तो जवाब है उसकी डायरेक्शन हम निकालते हैं टेंजेंट ड्रॉ करके। टेंजेंट क्या होती है, एक लाइन होती है जो पॉइंट को टच करके जाती है। ये लीजिए, तो पॉइंट बी पे बॉडी की डायरेक्शन इधर है, पॉइंट सी पे बॉडी की डायरेक्शन इधर है, मान लो ये पॉइंट सी है, ठीक, मान लो ये पॉइंट डी है, यहाँ पे मुझे बॉडी की डायरेक्शन निकालनी, तो ये है। तो आप देख रहे हो ये एक ऐसा motion हो रहा है जिस motion में speed तो constant है, ठीक है, speed तो क्या है, constant है, लेकिन यहां पर जो motion की डायरेक्शन है, motion की डायरेक्शन है वो लगातार चेंज हो रही है। motion की डायरेक्शन कॉन्टिन्यूअसली कॉन्टिन्यूअसली क्या हो रही है, चेंज हो रही है। ओके स्टूडेंट्स, तो ऐसे motion को हम पता है क्या बोलते हैं, ऐसे motion को हम बोलते हैं UCM, UCM, uniform circular motion. अब uniform circular motion के बहुत सारे एग्जांपल हैं। uniform circular motion, जैसे कि कोई कार है वो constant speed से किसी सर्कुलर पाथ पे घूम रही है, किसी चौराहे पे, गोल चौराहे पे इस तरीके से constant speed से घूम रही है, रिवोल्यूशन कर रही है।
इसी तरीके से मान लो सेंटर पे क्या है, सन है, यहाँ सन है, ओके, यहाँ सन है और अर्थ इसके चारों तरफ एक constant speed से घूम रही है, जो कि घूमती है आपको पता है, ठीक। इसी तरीके से आप ये सोच सकते हो कि यहाँ सेंटर पे अर्थ है और कोई आर्टिफिशियल satellite है, ये कोई आर्टिफिशियल satellite है जो अर्थ के चारों तरफ एक constant speed से घूम रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे motion को हम uniform circular motion बोलते हैं, जिसमें सर्कुलर पाथ पे body चल रही होती है, speed constant होती है और डायरेक्शन हर एक पल चेंज होती है। डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, हर एक पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो ये जो टेंजेंट्स हैं ये body की डायरेक्शंस के बारे में आपको बताएंगे। तो हर एक पल body की डायरेक्शन क्या हो रही है, चेंज हो रही है, ठीक है ना। तो इन्होंने हमसे यही क्वेश्चन पूछा था, give one example of motion where an object does not change its speed but its direction of the motion changes continuously. So answer इसका, the motion of an artificial satellite around the earth is an example of motion, bracket में लिख देंगे uniform circular motion, when where an object does not changes its speed but the direction of motion changes continuously. Okay, note कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 9। ओके, तो बहुत इजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 8 जैसा ये कह रहा name the type of the motion in which a body has a constant speed but constant but not constant velocity. Okay, तो ये देखिए, अगर कोई body बच्चों uniform circular motion कर रही है, ये सेंटर है और एक सर्कुलर पाथ है, ओके, मान लीजिए ऑब्जेक्ट ने ए से motion स्टार्ट किया और इसकी speed constant है, लेट से कोई कार है और वो गोल चौराहे पे गोल चक्कर लगा रही है इस तरीके से, सर्कुलर पाथ में चल रही है और उसकी speed constant है। मान लो कि कार की जो speed है वो कितनी है, let us assume 2 metre per second. Okay, यानी कि हर एक सेकेंड में वो जो कार है वो 2 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। 2 मीटर पर सेकंड का मतलब पर सेकंड मतलब 1 सेकंड में 2 मीटर का डिस्टेंस। ओके, तो यहाँ से यहाँ जाएगी 1 सेकंड में, नेक्स्ट यहाँ से यहाँ जाएगी नेक्स्ट 1 सेकंड में, ठीक, यानी कि हर एक 1 सेकंड में वो 2 मीटर का distance, 2 metre 2 metre 2 metre. तो इस तरीके से speed तो constant हो गई, लेकिन इसकी जो velocity है वो constant नहीं है। velocity देखिए, speed आपकी स्केलर क्वांटिटी है, speed को बताने के लिए केवल आपको किसका जरूरत है, ओनली मैग्नीट्यूड का, ठीक। तो ये रहा speed का मैग्नीट्यूड। लेकिन जो आपकी वेक्टर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटीज होती हैं जैसे कि velocity, ठीक, तो आपको पता है कि velocity एक वेक्टर क्वांटिटी है और वेक्टर क्वांटिटी को एक्सप्लेन करने के लिए आपको मैग्नीट्यूड की ज़रूरत तो होती ही होती है, ठीक है, मैग्नीट्यूड की ज़रूरत तो होती होती है, साथ में आपको डायरेक्शन की ज़रूरत भी होती है। ओके स्टूडेंट्स, साथ में आपको डायरेक्शन की ज़रूरत भी होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो velocity है उसका मैग्नीट्यूड तो speed के इक्वल हो जाएगा, ठीक है ना। velocity का मैग्नीट्यूड speed ही होता है, ठीक, जो speed है वही velocity का मैग्नीट्यूड है। तो velocity का मैग्नीट्यूड तो 2 मीटर पर सेकंड है, लेकिन velocity की डायरेक्शन हर एक पल चेंज हो रही है। तो जब कोई body सर्कुलर पाथ पे इस तरीके से motion करती है, ठीक, तो उसकी velocity की डायरेक्शन निकालने के लिए क्या करते हैं, मान लो ये वाले पॉइंट पे आपको velocity की डायरेक्शन निकालनी है, ओके, और body क्लॉकवाइज चल रही है ऐसे, तो आपको कुछ नहीं करना है, इस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे, ये इस तरीके से, ये लीजिए टेंजेंट। टेंजेंट क्या बताता है, body की डायरेक्शन बताता है, ओके, या velocity की डायरेक्शन बताता है। इस पॉइंट पे ऐसे टेंजेंट ड्रॉ करोगे, इस पॉइंट पे ऐसे टेंजेंट। टेंजेंट क्या होता है, एक लाइन होती है जो कि सर्कल को एक सिंगल पॉइंट पे टच करके जाती है, ठीक। इस पॉइंट पे ये है डायरेक्शन, इस पॉइंट पे ये है direction and so on to, इस पॉइंट पे ये है डायरेक्शन, ओके। तो आप क्या देख रहे हो, हर एक पल किसी भी पॉइंट पे चेक करोगे तो body की velocity की डायरेक्शन चेंज हो रही है। तो बॉडी की velocity की अगर डायरेक्शन चेंज हो रही है, डायरेक्शन यहाँ क्या हो रही है, चेंज हो रही है, तो हम बोलेंगे velocity भी क्या हो रही है, चेंज हो रही है। ध्यान से सुन लीजिए, velocity के पास दो चीजें होती हैं, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। इन दोनों में से अगर कोई भी एक चेंज हो गया तो हम मान लेंगे velocity चेंज हो रही है, velocity कांस्टेंट नहीं रहेगी फिर, क्योंकि velocity की डायरेक्ट मैग्नीट्यूड तो फिक्स है 2 मीटर पर सेकंड, लेकिन velocity की डायरेक्शन चेंज हो रही है, इसलिए हम मान लेंगे velocity चेंज हो रही है, तो velocity यहाँ चेंज हो रही है, यानी कि velocity कांस्टेंट नहीं है, ठीक। तो ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें velocity कांस्टेंट नहीं है। अब इस टाइप के motion को, जिस motion में speed कांस्टेंट रहती है लेकिन velocity की डायरेक्शन चेंज होने की वजह से velocity कांस्टेंट नहीं रह पाती है, velocity चेंज होती है, ऐसे motion को हम क्या बोलते हैं, uniform circular motion. Okay, uniform circular motion. बस यही आपसे क्वेश्चन में पूछा था, name the type of the motion in which a body has a constant speed but not constant velocity, ठीक। तो constant speed है बट constant velocity नहीं है, तो ऐसे motion को हम क्या बोलेंगे, uniform circular motion. तो ये लीजिए, ऐसे motion को हम क्या बोलेंगे, uniform circular motion. ओके, तो uniform circular motion में speed कांस्टेंट होती है, has a constant speed but not constant velocity. Okay, note कर लीजिए। Now students, question number 10, what can you say about the motion of the of a body if its steam if its speed time graph is straight line parallel to time axis? Okay, तो ये देखिए, ये टाइम है, time axis है, यहाँ टाइम चल रहा है एक्स एक्सिस पर, ओके, और यहाँ वाई एक्सिस पर speed चल रही है। अब इन्होंने हमसे क्या बोला है कि जो speed-time graph है, ठीक है ना, वो कैसा है, parallel टू time axis है, ठीक, यानी कि ग्राफ ऐसा कुछ होगा। अब ऐसा कुछ होने का ये मतलब है, बताता हूं मैं आपको, ये ऐसा कुछ कह रहा है, ये टाइम है और यहाँ speed है, ओके। तो ये देखिए, ये ऐसा ग्राफ आ रहा है, ठीक, कलर चेंज कर देता हूँ, ये ग्राफ है आपका येलो कलर से जो दिखाया है, ठीक है, ये parallel है time axis के, ठीक, ये ग्राफ है speed-time graph ऐसा। तो इसका क्या मतलब है, अब इसका मतलब समझने के लिए आइए मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए कि ये 1 है, ये 2 है, ये 3 सेकेंड, ठीक है, आई एम सॉरी, ये 5 second and so on to, ठीक, यहाँ 1 मीटर पर सेकेंड, यहाँ 2 मीटर पर सेकेंड, और यहाँ speed 3 मीटर पर सेकेंड, और यहाँ 4 मीटर पर सेकेंड, यहाँ 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक, speed चल रही मीटर पर सेकेंड में और टाइम चल रहा है आपका सेकेंड में, ठीक। नाउ अब मान लीजिए किसी ऑब्जेक्ट को आप, ये देखिए एक टेबल बनाते हैं यहाँ पे, ये टाइम है, ये टाइम है और यहाँ ये speed है, ठीक। Time t is equals to 0 पे आपने देखा, जब टाइम स्टार्ट हुआ, यहाँ time t is equals to 0 पे, तो उसकी speed कितनी, एस का मतलब speed, ठीक, उसकी यहाँ speed लिख लो, speed, ओके, speed, तो उसकी speed 5 मीटर पर सेकेंड है। 1 सेकेंड पे देखा तब भी उसकी speed 5 मीटर पर सेकेंड है, 2 सेकेंड पे देखा तब भी उसकी speed 5 मीटर पर सेकेंड है। तो आप क्या देख रहे हो कि 1 सेकेंड पे भी speed कितनी है, 5 मीटर पर सेकेंड, 2 सेकेंड पे भी speed कितनी है, 5 मीटर पर सेकेंड, 3 सेकेंड पे भी speed कितनी है, 5। तो पॉइंट्स आपको क्या मिलेंगे, ग्राफ प्लॉट करना आता है ना, 1,5, 1,5, फिर आपको मिलेगा 2,5, फिर आपको मिलेगा 3,5 एंड सो ऑन टू, ठीक है। 1 सेकंड पे speed 5, 2 सेकंड पे speed 5, 3 सेकंड पे speed 5, ये देखिए 4 सेकंड पे speed 5, 5 सेकंड पे speed 5। तो इस तरीके से ये एक ऐसा ग्राफ आएगा, ये speed-time graph x axis के क्या है, parallel है, time axis के parallel है। तो यहां पर आप क्या देख रहे हो, इसकी speed कांस्टेंट है।
इसकी स्पीड क्या है? Constant speed ही नहीं चेंज हो रही है इसकी। और ये uniform motion का क्या एग्जांपल है? यस एग्जांपल है। क्यों? क्योंकि ये इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, सही है ना? इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस भी ट्रेवल कर रहा है, क्योंकि भाई इसकी स्पीड कितनी फिक्स हो गई, 5 मीटर पर सेकंड, यानी कि हर एक सेकंड में 5 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करता है। तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम यानी कि हर एक 1 सेकंड में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, तो uniform motion का एग्जाम्पल तो है ही है। साथ में यहां पर इसको देख के हम बोल सकते हैं कि इसकी स्पीड क्या है, constant speed है, ठीक। और याद रखिएगा जब भी स्पीड कांस्टेंट होगी, ठीक, स्पीड में कोई चेंज ही नहीं हो रहा है, ठीक, तो आपका acceleration कितना होगा, जीरो, क्योंकि acceleration क्या होता है, चेंज इन velocity या चेंज इन स्पीड आप बोल सकते हो, क्योंकि जब motion straight line में होता है तो जो उसकी velocity होती है वही स्पीड होती है। तो स्पीड कांस्टेंट है यानी कि velocity कांस्टेंट है, ठीक। Motion in straight line मान के चल रहे हैं हम, आपके सिलेबस में motion in straight line है ना। मान लो कोई बॉडी ए पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ जा रही है ऐसे, बस सिंपल इस तरीके से, ओके। तो motion in straight line हो रहा है, एक ही डायरेक्शन में हो रहा है, डायरेक्शन नहीं चेंज हो रही है, यानी कि velocity भी कांस्टेंट है, यानी कि velocity भी नहीं चेंज हो रही है, ओके। तो यहाँ पे acceleration कितना होगा, जीरो, क्योंकि acceleration क्या होता है, change in velocity, change in velocity हो ही नहीं रहा है तो acceleration जीरो। तो याद रखिएगा जब speed time graph x axis के parallel आ जाए तो ये किसको दिखाता है, constant speed को दिखाता है। नंबर वन, दो बातें हैं जो कि आपको यहां याद करनी है इस ग्राफ में, क्या, एक तो constant speed को ये दिखाता है और दूसरा acceleration यहाँ कितना होता है, जीरो होता है, याद रखिएगा। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे acceleration जीरो क्यों होता है, मैंने एक तो बता दिया स्पीड velocity में चेंज नहीं हो रहा है। दूसरा ग्राफ से देख सकते हो आप, speed-time graph का जो स्लोप है, लास्ट क्वेश्चंस में मैंने आपको बताया था, speed-time graph का स्लोप क्या बताता है, acceleration को बताता है, और यहां पर स्लोप कितना है, जीरो है। क्यों सर, स्लोप क्या होता है सर, स्लोप क्या होता है, स्लोप होता है एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये जो ग्राफ है speed-time graph, एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये स्पीड है, ठीक है। तो ये जो ग्राफ है ये तो एक्स एक्सिस के साथ कुछ एंगल ही नहीं बना रहा है। टू लाइंस अगर parallel होती है उनके बीच में एंगल जीरो होता है, याद रखिएगा। टू लाइंस अगर parallel होती हैं उनके बीच में एंगल कितना होता है, जीरो, यानी कि यहाँ पे स्लोप कितना है, जीरो है। एंगल जीरो का मतलब एंगल ही तो स्लोप को बताता है, ये स्लोप होता है ऐसे, ठीक। तो यहाँ एंगल, या फिर आप बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पे स्लोप क्या है, जीरो है, क्योंकि लाइंस आपस में parallel है। ये देखिए ये जो ग्राफ है ये time axis के parallel है, तो स्लोप हो गया जीरो। अब स्लोप जीरो, स्लोप किसको बताता है, speed-time graph का स्लोप किसको बताता है, acceleration को। तो acceleration क्या हो गया, जीरो। इतनी बातें मैंने आपको बता दी आपके नॉलेज के लिए, इसको आप डाइजेस्ट करिए, कॉपी में नोट करिए। और सॉल्यूशन में तो बस आपको सिंपल यही बताना है कि speed time graph is a straight line parallel to the time axis, then the body is moving with a constant speed. और acceleration के बारे में यही पूछ लेता तो बोल देते हैं acceleration कितना होगा, जीरो होगा। ओके, नोट कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11, कह रहा है what conclusion can you draw about the speed of a body from the following distance time graph. ठीक, ये distance-time graph है, ओके। और distance-time graph में ये देखिए बच्चों इस तरीके से ये straight line आ रहा है, ओके। तो ये आपको क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है, ये ग्राफ आपको क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है, तो मुझे जहां तक समझ में आ रहा है कि इसकी स्पीड कांस्टेंट है। क्या है, बहुत तरीके से आप इसको समझ सकते हो, मैं आपको समझाता हूँ। इसकी स्पीड क्या है, कांस्टेंट है, स्पीड नहीं चेंज हो रही है अगर आप ध्यान से चेक करो, ठीक, क्यों नहीं स्पीड चेंज हो रही है? यहाँ पे ये uniform motion का भी एग्जांपल है। आइए हम आपको बताते हैं ग्राफ कैसे आया होगा। एक टेबल मैं आपको लेके दिखाता हूँ तो आपको शायद ज़्यादा क्लियर होगा। ठीक, ये देखिए, इस टेबल को देखिए, इस एग्जाम्पल को देखिए, यहाँ टाइम लिया हमने, ठीक, और यहाँ पे हमने डिस्टेंस ले ली, टाइम और ये डिस्टेंस ले ली, डिस्टेंस टाइम तो जीरो है, डिस्टेंस जीरो, टाइम वन सेकेंड तो मान लो डिस्टेंस हो गई कितनी, फाइव सेकेंड, टाइम टू सेकेंड तो डिस्टेंस हो गई टेन सेकेंड, टाइम थ्री सेकेंड तो डिस्टेंस हो गई फिफ्टीन सेकेंड। आप क्या देख रहे हो, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, हर एक वन सेकंड के इंटरवल पे फाइव का डिस्टेंस ट्रेवल कर जाता है। स्टार्टिंग के वन सेकंड में जीरो से वन सेकंड जब हुआ, वन सेकंड का टाइम निकल गया तो फाइव मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, वन से टू सेकंड के बीच में फिर से फाइव का डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, फाइव तो चल चुका था, फाइव और चला, फिर नेक्स्ट वन सेकंड में टू से थ्री सेकंड के बीच में वन से फाइव मीटर और चल गया, ठीक, यानी कि इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, ठीक। तो यहाँ से देखिए ग्राफ बनाएंगे जब आप, ये one second, two second, three second, four second, ये क्या है आपका टाइम है, और वाई एक्सेस पे क्या आ रही है, डिस्टेंस आ रही है, ठीक, फाइव मीटर, फिर टेन मीटर, फिर फिफ्टीन मीटर, तो वन सेकेंड में जीरो सेकेंड पे जीरो, वन सेकेंड में फाइव, ठीक, टू सेकेंड में टेन और थ्री सेकेंड में फिफ्टीन। ये लीजिए, ये straight line बन गई। तो distance-time graph का जब, अ, distance-time graph जब कैसा होता है, straight line होता है, ठीक है ना, तो उसकी स्पीड क्या होती है, कांस्टेंट होती है। यहाँ पे स्पीड कितनी हो रही है पता है, फाइव मीटर पर सेकेंड हो रही है, देख लीजिए फाइव मीटर पर सेकेंड हो रही है, हर एक सेकेंड में वो फाइव मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, ठीक। तो ये uniform motion का एग्जांपल है और आप सिंपली बोल सकते हो उसकी स्पीड भी नहीं चेंज हो रही, इसलिए हमने सिंपल शब्दों में बोला कि ये uniform speed का एग्जांपल है। किसका, uniform speed. Uniform शब्द बता रहा है कि uniform motion है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। और uniform speed जब पूरा पूरा आप बोलोगे तो इसका मतलब है कि स्पीड भी नहीं चेंज हो रही है, जो कि आप देख रहे हो यहाँ पे, तभी तो स्ट्रेट, uh, ग्राफ मिलेगा आपको, straight line. ओके, तो बहरहाल the, uh, body has a uniform speed because the body cover equal distance in equal interval of time, ये बात आपको पता चलती है। एक बात थोड़ी सी और बताना चाहता हूँ, आपको पढ़ाया गया था कि distance-time graph का जो स्लोप होता है, ठीक, स्लोप जो होता है किसका, distance-time graph का, वो किसको बताता है, स्पीड को बताता है, ठीक है ना, वो किसको बताता है, स्पीड को। अब आप चेक कर लो, ये जो ग्राफ है इसका स्लोप कहीं पे भी नहीं चेंज होता है, कहीं पर भी नहीं चेंज होता है इसका स्लोप, किसी भी पॉइंट पे, किसी भी टाइम इंटरवल पे इसका स्लोप नहीं चेंज होता है। स्लोप क्या होता है, ये जो ग्राफ है distance-time graph, ये एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये देखिए। अगर आप ये वाले पॉइंट पे एंगल चेक करोगे तब भी उतना ही आएगा, ये वाले पॉइंट पे तब भी उतना ही आएगा, इसका स्लोप नहीं चेंज हो रहा है। स्लोप कब चेंज होता है, जब ग्राफ ऐसे टेढ़ा मेढ़ा होता, ठीक, तो इस पॉइंट पे स्लोप कुछ और आता, इस पे कुछ और आता, ठीक, इस पे कुछ और आता, लेकिन जब straight line है तो उसका स्लोप चेंज नहीं होता है। ओके, और उसका स्लोप नहीं चेंज होने की वजह से हम क्या कह सकते हैं, स्लोप किसको बताता है, स्पीड को, यानी कि इसकी स्पीड नहीं चेंज हो रही है। ओके करेक्ट, तो हर एक तरीके से मैंने आपको बता दिया है, I think आपको बात समझ में आई होगी, ठीक है स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए।
नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 12। कह रहा है what can you say about the motion of a body whose distance time graph is a straight line parallel to time axis. अब देखिए स्टूडेंट्स, ये कहना चाहते हैं कि भाई ये time axis है, ठीक है, ये टाइम मान लो seconds में चल रहा है और, अ, distance-time graph बोला है, तो यहाँ वाई एक्सेस पे क्या है, डिस्टेंस है। अब इन्होंने हमसे क्या बोला है, इन्होंने हमसे बोला है कि भाई जो ग्राफ है वो कुछ इस तरीके से है, इसका जो ग्राफ है straight line है parallel to time axis, ये time axis है और इसके पैरेलल ये इस तरीके का ग्राफ है। ओके, नाउ अब देखिए, तो इस बात से कह रहा है आप क्या समझते हो, ठीक है, तो ध्यान से चेक करो यहाँ चल क्या रहा है। मैं आपको ओरिजिनल इसका ग्राफ प्लॉट करके दिखाता हूँ। देखिए मान लीजिए कि ये देखिए ये टाइम है और ये आपका डिस्टेंस है, डिस्टेंस है, ठीक। Time t is equals to 0 पे आपने देखा डिस्टेंस कितना है, 5 है। Time t is equals to 1 second पे आपने देखा डिस्टेंस कितना है, 5 है। Time t is equals to 2 second पे देखा डिस्टेंस क्या है, 5। Time t is equals to 3 second पे देखा डिस्टेंस 5 है। Time t is equals to 4 second पे देखा डिस्टेंस क्या है, 5 है। ओके, अब ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको ग्राफ बना के दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये मान लीजिए 1 second, 2 second, 3 second, 4 second, 5 second, ये टाइम चल रहा है और टाइम की यूनिट यहाँ पे हमने क्या ली, सेकंड ली, ठीक है ना। और वाई एक्सेस पे 1 second, 2 second, sorry Y Y पे सेकंड नहीं है, वाई पे डिस्टेंस है, डिस्टेंस चल रहा है वाई एक्सेस पे मीटर में। ओके, मीटर में 1 मीटर, 2 मीटर, 3 मीटर, यहाँ कहीं 4 मीटर और यहाँ कहीं 5 मीटर। अब आप चलो प्लॉट करना शुरू करो, 0,5, यानी कि 0 सेकेंड पे जब आपने चेक किया तो ये 0 है यहाँ, ठीक है। 0 सेकेंड पे बॉडी की पोजीशन कहाँ है, 5 मीटर पे। अब ये सब चल क्या रहा है, देखिए बात समझो। मान लो ये मेरा घर है, ठीक है ना, ये मेरा घर है और मेरे घर से 5 मीटर के डिस्टेंस पे एक कार खड़ी हुई है, ये इस तरीके से। तो ये जो मेरा घर है ये रेफरेंस पॉइंट है, ये क्या है, रेफरेंस पॉइंट है, ठीक। तो बार बार जब मैं रेफरेंस पॉइंट से चेक करता हूँ, ये रेफरेंस पॉइंट से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी है, 5 है। ओके, तो सुनो, जब मैंने 1 सेकेंड पे चेक किया, सॉरी जब मैंने 0 सेकेंड पे चेक किया, मतलब जैसे ही टाइम स्टार्ट हुआ तो मैंने चेक किया तो ये ऑब्जेक्ट कहाँ है, इसकी पोजीशन कहाँ है, मेरे घर से 5 मीटर के डिस्टेंस पे, ठीक। जब मैंने 1 सेकंड पे चेक किया तब भी ये यहीं पे खड़ा हुआ है, नहीं चल रहा है, यानी कि टू वन सेकंड जब हुआ तब भी इसकी पोजीशन कहाँ है, तब भी इसकी डिस्टेंस कितनी है, 5 मीटर है, रेफरेंस पॉइंट से 5 मीटर के डिस्टेंस पे खड़ा हुआ है। जब मैंने 2 सेकंड पे चेक किया तब भी ये 5 पे खड़ा हुआ है, 2 पे 5, ये लीजिए। जब मैंने 3 सेकंड पे चेक किया तब भी ये रेफरेंस पॉइंट से 5 मीटर के डिस्टेंस पे, अ, खड़ा हुआ है, ये देखिए इस तरीके से। तो ऐसे करके जब इन सारे पॉइंट्स को मिलाओगे तो ये जो पॉइंट है, ये जो लाइन है, ये क्या है, speed-time graph का, अ, प्लॉट है, जो कि एक्स एक्सेस यानी कि time axis के पैरेलल है। अब बताओ क्या हो रहा है यहाँ से, देखो कार तो चल ही नहीं रही है, यानी कि जब distance-time graph का, ध्यान से सुनिए, जब distance time graph का जो ग्राफ है, डिस्टेंस वर्सेस टाइम ग्राफ का जो ग्राफ है, अगर वो time axis के parallel है ना, तो याद रखिएगा ये बॉडी रेस्ट में होती है, बॉडी स्टेशनरी है, रुकी हुई है, देख लीजिए, ठीक। तो यही हमने आंसर लिख दिया, the body is not moving because it is not changing its position with respect to any stationary object, ठीक। ये स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है, रेफरेंस पॉइंट, इसके रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन ही नहीं चेंज कर रही है, घर से 5 मीटर की दूरी पे खड़ी वहीं खड़ी है लगातार, ठीक, समझ में आ गया। और एक चीज़ और, distance time graph का अगर आप स्लोप निकालते थे, याद है distance time graph का अगर आप क्या निकालते थे, स्लोप निकालते थे, तो वो स्लोप आपको क्या देता था, स्पीड। यहाँ पे तो स्पीड जीरो है, चेक कर लीजिए, अरे भाई motion में ही नहीं है, स्पीड जीरो है, यानी कि स्लोप कितना आना चाहिए, जीरो, तो चेक कर लीजिए। ये देखिए ये जो ग्राफ है ये time axis के parallel है, तो इसका स्लोप कितना होगा, स्लोप क्या होता है, स्लोप क्या होता है, ये देखिए, मान लीजिए कोई ग्राफ ऐसे है, तो ये जो एंगल बनता है time axis के साथ, इसको हम क्या बोलते हैं, स्लोप बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे जो ग्राफ है ये तो कोई एंगल ही नहीं बना रहा है, ग्राफ तो एक्स एक्सिस के parallel हो गया, और जब कोई ग्राफ एक्स एक्सिस के parallel होता है, टू लाइंस अगर आपस में parallel है तो उनके बीच का एंगल कितना होता है, जीरो, यानी कि यहाँ पे थीटा कितना हो गया, जीरो, यानी कि स्लोप कितना हो गया, जीरो, यानी कि स्पीड कितनी हो गई, जीरो। वो तो आपको दिख ही रहा है कि स्पीड कितनी है, जीरो है। ओके स्टूडेंट्स, तभी तो रेस्ट पर है ये रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में। ओके, नोट कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 13, कह रहा है what conclusion can you draw about the acceleration of a body from the speed time graph shown below. ये एक speed-time graph दिया है, ये ऐसा कर्व है, straight line नहीं है, ठीक है ना। देखिए मैं आपको ये बताना चाहता हूं सबसे पहले तो कि जो speed-time graph होता है, ठीक है स्टूडेंट्स, ये मैं आपको कई बार बता चुका हूं, जो speed-time graph होता है, ठीक है, उसका जो स्लोप होता है, मैं लिख देता हूं कहीं पर, slope of, slope of speed time graph, slope of speed time graph gives acceleration, gives acceleration. अगर आप speed-time graph का स्लोप निकाल लें तो वो किसको बताता है, acceleration को बताता है, ठीक। तो मान लीजिए कि अगर ग्राफ ऐसा होता है straight line, ये देखिए speed-time graph अगर straight line होता है तो इसका स्लोप हर एक जगह कांस्टेंट आता है। कुछ लोगों को स्लोप नहीं पता है, स्लोप क्या होता है, ये speed-time graph time axis के साथ कितना एंगल बना रहा है, मान लो यहाँ से 30 डिग्री बना रहा है, ठीक। अब देखो मान लो ये 1 सेकेंड है, ये 2 सेकेंड है, ये 3 सेकेंड है, किसी भी टाइम पे चेक करो, ये वाले टाइम पे चेक करो तो ये देखिए फिर से ये जो ग्राफ है, अब time axis के parallel एक लाइन ड्रॉ करो, ये देखिए तो यहाँ से एंगल फिर से 30 डिग्री मिलेगा। आपको एहसास भी हो रहा होगा ये जो लाइन है speed-time graph, ये हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल हर एक बार सेम बना रही है, ठीक है ना। आप कहीं पे भी चेक कर लोगे, अगर straight line आ रहा है ऐसे करके ग्राफ, ठीक, आप किसी भी पॉइंट पे चेक करोगे, मान लो आपने ये वाले 4 सेकंड पे चेक किया, 4 सेकंड पे यहाँ कहीं जाके चेक किया, ठीक, तो ये जो speed-time graph है ये time axis के साथ कितना एंगल बना रहा है फिर से? 30 डिग्री, मतलब एंगल फिक्स है इसका, यानी कि स्लोप फिक्स है, ठीक। तो याद रखिएगा जब speed time graph straight line आता है तो यहां पर स्लोप फिक्स रहता है। स्लोप क्या है यहां पर? फिक्स है, स्लोप चेंज नहीं हो रहा है। 30 डिग्री का 30 डिग्री या जो भी एंगल है 60 डिग्री होता है तो 60 डिग्री रहता है, ठीक। स्लोप फिक्स का मतलब है कि एक्सेलरेशन क्या है? फिक्स है। यहाँ पे एक्सेलरेशन कैसा है? एक्सेलरेशन कैसा है? फिक्स है। और एक्सेलरेशन फिक्स होने का मतलब है uniform acceleration है। यहाँ पर क्या है? Uniform acceleration है। Uniform मतलब एक जैसा acceleration है, क्योंकि स्लोप एक जैसा है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा जब speed-time graph का ग्राफ, स्पीड वर्सेस टाइम का ग्राफ straight line आता है, यानी कि लीनियर आता है। straight line का मतलब कैसा ग्राफ है? L I N E A R, linear. Linear का मतलब straight line, ओके। तो जब speed versus time graph straight line आता है तो उसका स्लोप नहीं चेंज होता है, यानी कि उसका acceleration नहीं चेंज होता है, यानी कि वो uniform acceleration का एग्जांपल है। Uniform मतलब एक जैसा acceleration, uniform acceleration मतलब एक जैसा acceleration. तो यहां पर uniform acceleration का एग्जांपल है। अगर लीनियर ग्राफ होगा, अगर लीनियर ग्राफ नहीं होगा, ठीक है ना, अगर लीनियर ग्राफ नहीं होगा, नॉन लीनियर होगा, ये कैसा ग्राफ है? नॉन लीनियर है। ये कैसा ग्राफ है? स्पीड वर्सेस जो क्वेश्चन में दिया है, ये क्वेश्चन में गिवन है, इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी, ओके। अपनी बुक उठा के देखिए, ऐसा ग्राफ आपको दिया हुआ है, ठीक है ना। तो ये गिवन जो ग्राफ है, यहाँ पर ये ग्राफ नॉन लीनियर है। स्पीड वर्सेस टाइम ग्राफ कैसा है? नॉन लीनियर है। नॉन लीनियर, नॉन लीनियर मतलब ये देखिए, ये लाइन तो है नहीं straight line, तो यहां पर क्या होगा, स्लोप हर एक पल चेंज होगा। बच्चे बोलेंगे सर स्लोप निकाल के दिखाओ। देखिए जब भी आपको नॉन लीनियर ग्राफ दिखाई पड़ता है ऐसा घुमा हुआ कर्व शेप में, ठीक, तो आप क्या करो, किसी पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ कर दो। क्या मैंने बोला? किसी पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ कर दो। देखिए मान लीजिए time t is equal to one second है, ये time t is equal to two second है, ये time t is equal to three second है, ये फोर सेकंड है, ये फाइव सेकंड है, ठीक। तो time t is equal to one second पे ये देखिए ये वाले पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करो। टेंजेंट क्या होता है? जो कर्व को एक पॉइंट पे टच करके जाए। ये देखिए ये टेंजेंट ऐसे, ये टेंजेंट ऐसे। अब इस टेंजेंट का स्लोप निकालने के लिए एक्स एक्सिस के पहले लाइन ड्रॉ करोगे और ये वाला एंगल चेक कर लोगे थीटा, ठीक। अब देखिए यहां पे दिखाता हूं, साफ दिखाई पड़ेगा। Time t is equal to four second पे यहां कहीं मिलेगा पॉइंट, और इस पॉइंट पे जब टेंजेंट ड्रॉ करोगे ये ऐसे आएगी टेंजेंट इसको टच करके, और ये टेंजेंट एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है, ये लीजिए, ये देखिए ये वाला एंगल और ये वाला एंगल चेंज हो गया कि नहीं हो गया बताइए। हम्म ओके, अभी भी जिसको नहीं समझ में आ रहा है मैं एक बार फिर से ड्रॉ कर देता हूं। क्या होता है कि जब आपका ग्राफ ऐसा है, ये ऐसे, ठीक, ये टाइम है और ये क्या है, स्पीड है, तो हर एक पॉइंट पे टेंजेंट अलग अलग आएगा। ये देखिए ये पॉइंट पे टेंजेंट इधर, ये पॉइंट पे टेंजेंट इधर, ठीक। या मैं आपको नए पेज पे करके दिखा देता हूँ, न्यू पेज पे। देखिए कुछ बच्चे कंफ्यूज होंगे, है ना, थोड़ा बड़ा ग्राफ बनाते हैं तो अभी क्लियर हो जाएगा। ये ऐसे करके ग्राफ आ रहा था, ठीक, ये टाइम है और ये क्या है आपकी स्पीड है, ठीक। तो देखिए ये वाले टाइम पे अगर चेक करोगे तो ये वाले पॉइंट पे आपको टेंजेंट ड्रॉ करना पड़ेगा ऐसे। तो अब ये टेंजेंट है, टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से तुरंत हॉरिजॉन्टल के पैरेलल लाइन ड्रॉ करो और ये वाला एंगल चेक कर लो। फिर ये वाले पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करो, ये इस तरीके से, और ये एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये इतना बना रहा है, ठीक। ये वाले पॉइंट पे अगर टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो ये ऐसे आएगा। टेंजेंट क्या होता है, टेंजेंट एक लाइन होगी जो कि ग्राफ को किसी पॉइंट पे टच करके जाएगी, उसको हम टेंजेंट बोलते हैं, ठीक। तो हमको अगर टेंजेंट का स्लोप हमने निकाल लिया, ये देखिए टेंजेंट का स्लोप कैसे निकालते हैं, ये, ये देखिए ये टच करके जा रही। टेंजेंट का स्लोप निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इस पॉइंट पे एक एक्स एक्सिस के पहले लाइन ड्रॉ करेंगे और ये जो टेंजेंट जा रही है इसका एंगल चेक कर लेंगे। तो आप क्या देख रहे हो, हर एक बार एंगल चेंज हो रहा है, यहाँ पे एंगल छोटा था, यहाँ बड़ा हुआ, यहाँ और बड़ा हुआ, यानी कि एक्सेलरेशन लगातार चेंज होता जा रहा है, स्लोप लगातार चेंज हो रहा है। स्लोप का मतलब कि वो जो टेंजेंट है, कौन सी टेंजेंट, ग्राफ के हर एक पॉइंट पे जो टेंजेंट आ रही है वो एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है, यही इसका स्लोप होता है। स्लोप निकालने का यही तरीका है, ठीक। तो यहाँ पे स्लोप कुछ और है, यहाँ पे स्लोप कुछ और है, तो स्लोप चेंजेस कॉन्टिन्यूअसली, ठीक है, स्पेलिंग देख लेना आप, कुछ गलत लिख गई होगी, ठीक है। Slope changes continuously, okay students, slope लगातार चेंज हो रहा है, यानी कि एक्सेलरेशन लगातार चेंज हो रहा है, क्योंकि speed-time graph का जो स्लोप होता है वो किसको बताता है, एक्सेलरेशन को। तो स्लोप चेंज होने का मतलब है कि एक्सेलरेशन लगातार क्या हो रहा है, कॉन्टिन्यूअसली क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। और एक्सेलरेशन अगर लगातार चेंज हो रहा है तो एक्सेलरेशन unifor तो रहेगा नहीं। तो ये किसका एग्जाम्पल है, ये है नॉन unifor acceleration का एग्जाम्पल है, ये नॉन unifor acceleration का एग्जाम्पल है। ओके स्टूडेंट्स, अब वापस आ जाइए। तो अब इसका कंक्लूजन करते हैं। अगर speed-time graph एक straight line है ऐसे, तो इसका स्लोप नहीं चेंज होता है, हर एक जगह स्लोप क्या है, सेम है, ठीक। तो ये कैसा होता है, लीनियर होता है, और ये unifor acceleration का एग्जाम्पल है। लेकिन अगर ग्राफ में हर एक पल आपका जो स्लोप है वो चेंज हो रहा है, ये कर्व शेप में आ रहा है ऐसे, हर एक पल आप टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हो, टेंजेंट की हेल्प से स्लोप निकाल रहे हो, ठीक है, स्लोप अगर हर एक पल चेंज हो रहा है तो उसका एक्सेलरेशन चेंज हो रहा है, और ऐसे motion को हम क्या बोलते हैं, नॉन unifor accelerated motion। तो ये नॉन unifor accelerated motion का एग्जाम्पल है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे इन्होंने हमसे यही पूछा था, ये वाला ग्राफ हमको दे रखा था, कह रहा what conclusion can you draw about the acceleration of a body from the speed-time graph shown below. तो answer is this is the example of what, this is the example of non uniform acceleration. Reason, it in this kind of motion speed doesn't vary linearly with time. Speed time के साथ लीनियर ग्राफ नहीं बना रही, लीनियरली वेरी नहीं कर रही है, नॉन लीनियरली वेरी कर रही है। ओके, ये नॉन लीनियर है और ये लीनियर है स्ट्रेट। आई थिंक आपको समझ में बात आ गई होगी। ओके स्टूडेंट्स, अब देखो एक बात और बताना चाहता हूँ, कुछ बच्चे अभी कंफ्यूज होंगे, बोल होंगे सर यहाँ तो टेंजेंट नहीं ड्रॉ किया आपने। भैया सुनो, अगर ये वाले ग्राफ पे किसी भी पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो यही वाली लाइन के अलॉन्ग आ जाएगा। इस पॉइंट पे टेंजेंट ये लो, इस पॉइंट पे टेंजेंट ये लो, इस पॉइंट पे टेंजेंट ये लो, तो सेम डायरेक्शन में ही तो जा रहा है टेंजेंट, और यहाँ पे डायरेक्शन अलग-अलग हो जा रही है टेंजेंट की। ये देखिए कभी इधर कभी इधर, और ऊपर जाओगे तो उधर हो जाएगी। ठीक, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। तो स्लोप लगातार वहां चेंज हो रहा है, यहाँ कांस्टेंट है इसलिए unifor acceleration है, वो नॉन unifor acceleration है। नोट कर लीजिए।
नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं question number 14। A satellite goes round the earth in a circular orbit with constant speed. ध्यान रखिएगा यहाँ पर, आइए हम आपको डायग्राम बना के दिखाते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो अगर आप डायग्राम बनाओगे तो ये कुछ इस तरीके से, ये एक circular orbit है और इस circular orbit के सेंटर पे यहाँ कहीं अर्थ है, ये सेंटर में यहाँ कहीं अर्थ है, ठीक, और कोई satellite है। सो मान लीजिए कि satellite यहाँ पर है, ये ब्लू कलर का satellite है ये, और ये satellite अर्थ के चारों तरफ circular orbit में constant speed से रिवॉल्व कर रहा है, घूम रहा है। कैसे? constant speed से घूम रहा है, ठीक है ना। अब इन्होंने हमसे सवाल पूछा, is the motion uniform और accelerated, ठीक है, is the motion uniform और accelerated, क्या ये motion uniform है या accelerated है। अब देखो यहाँ बच्चे कंफ्यूज होंगे uniform से, uniform शब्द से। तो देखिए uniform तो हो नहीं सकता है, क्योंकि uniform motion क्या होता था, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, uniform motion क्या होता था, uniform motion ये होता था कि जब कोई body, जब कोई body constant speed से स्ट्रेट पाथ में चलती थी, पता है आपको uniform motion कब होता था, जब speed कैसी होती थी, speed कैसी होती थी, constant होती थी, ठीक, speed constant होती थी। Let us से speed नहीं चेंज हो रही है, मान लो speed कितनी है, 5 मीटर पर सेकंड है, ठीक, यानी कि हर एक सेकंड में वो डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करेगा, 5 मीटर का। भाई कुछ बच्चे भी यहाँ बोलेंगे सर uniform motion का तो डेफिनेशन होता था इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस। हाँ भाई होता तो था, तो यही तो मैं भी बोल रहा हूँ, मैंने कहा speed constant है, speed मैंने कितनी ले ली, 5 मीटर पर सेकंड, ठीक, यानी कि हर एक सेकंड में 5 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर तो रहा है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम कितना हुआ, 1 सेकंड, तो हर एक सेकंड में 5 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर तो रहा है, हर एक सेकंड में 5 मीटर, हर एक सेकंड में 5 मीटर, ठीक। तो और straight line में चलना चाहिए, ठीक है, straight line में चलना चाहिए, उसकी डायरेक्शन नहीं चेंज होनी चाहिए, याद रखिएगा। मान लो ए से बी की तरफ जा रहा है तो ए से बी की तरफ ही जाना चाहिए, no change in direction, no change in direction. अगर इतनी कंडीशंस फॉलो हो जाती, क्या कि speed constant हो जाती और नो चेंज इन डायरेक्शन होता है, यानी कि डायरेक्शन चेंज नहीं होता, ए से बी की तरफ एक ही पाथ में वो स्ट्रेट पाथ में जा रहा है, डायरेक्शन नहीं चेंज कर रहा है, तब तो आप क्या बोलते हैं, uniform motion. लेकिन बच्चों ध्यान रखिए, अगर आपकी speed constant है, ध्यान से सुन लो, अगर आपकी क्या है, speed constant है, जैसे कि इस वाले केस में आप देख रहे हो speed constant दे दी, ठीक, और पाथ कैसा है, circular पाथ है, circular पाथ है, ठीक, और आपकी डायरेक्शन अगर लगातार चेंज हो रही है, याद रखिएगा body की डायरेक्शन अगर लगातार क्या हो रही है, चेंज हो रही है, कॉन्टिन्यूअसली डायरेक्शन क्या हो रही है, चेंज हो रही है, ठीक है ना। तो ये एग्जाम्पल होता है किसका, uniform circular motion का। Uniform circular motion क्या होता है, uniform मतलब speed एक जैसी होगी, सर्कुलर मतलब सर्कुलर पाथ में होगा, और motion तो है ही है। तो uniform circular motion में क्या होता है, speed constant होती है, ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ पे चल रहा होता है, यानी कि सर्कुलर पाथ पे जब कोई ऑब्जेक्ट constant speed से चलता है तो ऐसे motion को हम uniform circular motion बोलते हैं। लेकिन ध्यान रहे डायरेक्शन यहाँ पे हर एक पल चेंज होती रहती है, ठीक। जैसे कि यहाँ डायरेक्शन सीधे सीधे थी uniform motion में, यहाँ पे डायरेक्शन चेंज होती है। कैसे चेंज होती है, डायरेक्शन निकालने का तरीका क्या है, मान लो ये बॉडी ऐसे क्लॉकवाइज घूम रही है, ठीक, ये ऐसे, तो हर एक पल पे आपको क्या करना है, हर एक पॉइंट पे, मान लो ये पॉइंट ए है, तो इस पॉइंट पे अगर आपको बॉडी की डायरेक्शन निकालनी तो आपको टेंजेंट ड्रॉ करना होगा। क्या ड्रॉ करना होगा, टेंजेंट, ऐसे, इसको टेंजेंट बोलते हैं, T A N G E N T, tangent. Okay, tangent क्या बताता है, टेंजेंट किसी पॉइंट पे बॉडी की डायरेक्शन को बताता है। तो इस पॉइंट पे बॉडी की डायरेक्शन इधर है, ठीक, इस पॉइंट पे बॉडी की डायरेक्शन इधर है, या आप बोल सकते हो बॉडी की वेलोसिटी की डायरेक्शन, ठीक, या motion की डायरेक्शन। इस पॉइंट पे डायरेक्शन इधर है, इस पॉइंट पे डायरेक्शन इधर है। तो हर एक पल पे आप क्या देख रहे हो, इसकी डायरेक्शन क्या हो रही है, लगातार चेंज हो रही है, ठीक। तो ये uniform circular motion का एग्जांपल है। और याद रखिएगा यहाँ पर डायरेक्शन क्योंकि चेंज हो रही है तो velocity चेंज हो रही है, ठीक, ध्यान से सुन लीजिए, डायरेक्शन चेंज हो रही है तो आप क्या बोल सकते हो, यहाँ पर velocity चेंज हो रही है। क्या हो रही है, velocity यहाँ पर क्या हो रही है, velocity क्या कर रही है, यहाँ चेंज कर रही है, ठीक है। velocity क्यों चेंज हो रही है, velocity के पास दो चीजें होती हैं, एक तो होता है उसका मैग्नीट्यूड, ठीक, और दूसरी होती है उसके पास डायरेक्शन, क्योंकि velocity एक वेक्टर क्वांटिटी है तो उसके पास मैग्नीट्यूड भी होगा और डायरेक्शन भी होगा। इन दोनों में से अगर कुछ भी चेंज हो गया, ध्यान से सुन लीजिए, चाहे velocity का मैग्नीट्यूड चेंज हो जाए और चाहे velocity की डायरेक्शन चेंज हो जाए, तो हम मान लेते हैं कि velocity चेंज हो जा रही है, ठीक है। अब यहां पर velocity का मैग्नीट्यूड नहीं चेंज हो रहा है, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में दे दिया आपको कि ये constant speed से चल रहा है, ठीक। अब सुनो, जो speed होती है ना वही velocity का मैग्नीट्यूड होता है। मान लो कि बॉडी की speed है, मान लो, मान लो बॉडी की speed है 100 मीटर पर सेकेंड, ओके, यानी कि हर एक सेकेंड वो 100 मीटर का डिस्टेंस ये पाथ लेंथ ट्रेवल करेगा। 100 मीटर, नेक्स्ट वन सेकंड में 100 मीटर, नेक्स्ट वन सेकंड में 100 मीटर, नेक्स्ट वन सेकंड में 100 मीटर, यानी कि मैग्नीट्यूड तो velocity का कितना हो जाएगा 100 मीटर पर सेकंड, लेकिन velocity की डायरेक्शन लगातार क्या हो रही है, चेंज हो रही है। तो इन दोनों में से अगर कुछ भी चेंज हो जाए तो हम बोल देंगे velocity चेंज हो रही है। अब बताओ velocity चेंज हो रही है कि नहीं हो रही? यस सर, velocity चेंज हो रही है, ठीक। तो velocity यदि यहां पर चेंज हो रही है तो ये कैसा motion है, velocity में चेंज क्या कहलाता है, accelerated, accelerated motion. भाई पढ़ा है ना आपने कि what is the definition of acceleration, acceleration is the rate of change of velocity. आपने क्या पढ़ा है, acceleration, ए, ए का मतलब acceleration लिख दूं, acceleration, acceleration, okay, what is acceleration? Acceleration is the, is the rate of, rate of change of velocity, rate of change of velocity. Okay students, यानी कि अगर velocity का में चेंज हो रहा है समय के साथ साथ, रेट का मतलब समय के साथ साथ, समय के साथ साथ अगर velocity में चेंज हो रहा है तो हम बोलते हैं accelerated motion है। अब बताओ कि ये motion accelerated है कि नहीं? यस सर है, समय निकलता जा रहा है और velocity भी चेंज हो रही है। velocity क्यों चेंज हो रही है? क्योंकि velocity की डायरेक्शन चेंज हो रही है।
ठीक, velocity का मैग्नीट्यूड तो नहीं चेंज हो रहा है, लेकिन velocity की डायरेक्शन चेंज हो रही है, तो ये accelerated motion है, यस सर। तो याद रखिएगा जब कोई body uniform circular motion करती है तो वो कैसा होता है, accelerated motion का एग्जाम्पल होता है। अब बच्चे बोलेंगे सर अगर ये accelerated motion है तो बताओ एक्सेलरेशन की डायरेक्शन किधर है, वो भी अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। भाई एक्सेलरेशन क्या है, इसका एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या होगी, एक्सेलरेशन क्या होता है, एक वेक्टर क्वांटिटी, तो एक्सेलरेशन की कुछ तो डायरेक्शन होती होगी। तो याद रखिएगा जब body uniform circular motion कर रही होती है तो क्योंकि velocity की डायरेक्शन चेंज होती है तो वो accelerated motion है, और उस एक्सेलरेशन की जो डायरेक्शन होती है वो टुवर्ड्स द सेंटर होती है, और उस स्पेशल एक्सेलरेशन को हम सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे एक्सेलरेशन की डायरेक्शन किधर होगी, टुवर्ड द सेंटर होगी। आप किसी पॉइंट पे चेक कर लो, बॉडी यहाँ है तो एक्सेलरेशन की direction toward the centre, acceleration की डायरेक्शन टुवर्ड द सेंटर, और इस स्पेशल एक्सेलरेशन को हम एसी बोलते हैं। एसी का मतलब, सी का मतलब सेंट्रीपिटल, ए का मतलब एक्सेलरेशन। ओके, तो एसी क्या है यहाँ पर, कहीं पे नोट कर लीजिए, एसी है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। क्या है एसी, क्या है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। ओके स्टूडेंट्स, तो अब आपको पूरी कहानी समझ में आ गई है। तो इन्होंने हमसे सवाल पूछा, satellite goes round the earth in a circular orbit with constant speed. कोई बात नहीं, उसकी speed कांस्टेंट है, पर velocity तो चेंज हो रही क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रही। तो क्या ये unifor motion है? unifor motion तो है नहीं, मैंने आपको बता दिया, क्योंकि इस, इसकी डायरेक्शन तो लगातार चेंज हो रही, तो unifor motion तो है नहीं है। ठीक, तो क्या हो गया, ये accelerated motion हो गया। हाँ, क्योंकि velocity की डायरेक्शन चेंज हो रही, जिससे velocity चेंज हो रही, velocity चेंज हो रही, तो इसमें एक्सेलरेशन होगा, और उस एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्लास इलेवन में निकालना सीखोगे, लेकिन अभी के लिए याद कर लो कि उस एक्सेलरेशन की डायरेक्शन होती है toward the centre, toward the centre of this circular path. Okay, और इस स्पेशल एक्सेलरेशन को हम क्या बोलते हैं, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। ओके, तो बस ये एग्जांपल किसका है, accelerated motion का। Direction of motion is changing continuously, okay, and direction of centripetal acceleration is towards the centre. Okay, ये भी कॉपी में नोट कर लीजिए, कहीं पे नोट कर दें, कहां पे नोट कर दें, यहां नोट कर दें, direction of, direction of AC, AC का मतलब centripetal acceleration is towards, is towards the centre, it's towards the centre of the circular path. Okay, note कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 15। कह रहा है what type of motion is represented by the tip of the second hands of a watch. Okay, ये देखिए आर, आर वाली हैंड है सबसे छोटी वाली, घंटे वाली, और ये मिनट वाली है, तो ये रेड वाली जो आपको दिखाई पड़ रही है ये कौन सी है, सेकंड वाली। ठीक है, अब आप सेकंड वाली, अ, अ, सुई को देखोगे तो ये यहां से घूम के 12 से वापस 12 पे आती है, तो 1 मिनट हो जाता है। ठीक, और हमेशा ये यहां से यहां तक का distance fix interval of time यानी कि 60 seconds में कंप्लीट करती है। और अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो इसकी जो टिप है वो एक constant speed से चलती रहती है। ठीक है ना, इसकी जो टिप है वो ये कांस्टेंट, अभी ये यहाँ है, फिर ये यहाँ आ जाएगी, फिर ये यहाँ आ जाएगी, फिर ये यहाँ आ जाएगी, फिर यहाँ, तो इसकी स्पीड ये देखिए ये टिप है, इसकी टिप मतलब ये सबसे एंड वाला पॉइंट, ये टिप, तो ये टिप ऐसे आएगी, फिर ऐसे, फिर ऐसे, तो हर एक पॉइंट को आप ज्वाइन करोगे, ये देखिए एक सर्कुलर पाथ बन जाएगा। ठीक, यानी कि इसकी जो टिप है, टिप की बात करी जा रही है, इसकी जो टिप है वो एक constant speed से सर्कुलर पाथ पे motion कर रही है। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट, इसकी टिप को हम ऑब्जेक्ट बोल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, अगर कोई ऑब्जेक्ट constant speed से सर्कुलर पाथ पे motion करता है तो ऐसे motion को हम क्या बोलते हैं? ऐसे motion को हम बोलते हैं uniform circular motion. Okay, uniform circular motion. और uniform circular motion में आपकी जो speed है वो कांस्टेंट होती है, speed कैसी रहती है? कांस्टेंट होती है, लेकिन body की डायरेक्शन चेंज होती है, यानी कि velocity चेंज होती है। ठीक, body की velocity हम कैसे निकालते हैं? तो जवाब है हर एक पॉइंट पे आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे। ठीक है, ये वाले पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे ऐसे, तो body की velocity की डायरेक्शन इधर है या body की motion की डायरेक्शन इधर है। इस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे ऐसे, इस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे ऐसे, इस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे ऐसे, यानी कि body की velocity की डायरेक्शन हर एक पल चेंज हो रही है। ठीक, तो velocity के पास क्या होता है? मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है, क्योंकि velocity एक वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है ना, तो velocity की डायरेक्शन यहाँ पर क्योंकि चेंज हो रही है, डायरेक्शन को हमने टेंजेंट से दिखाया, velocity की डायरेक्शन चेंज होने के कारण हम बोलेंगे velocity चेंज हो रही है। अगर velocity चेंज हो रही है तो कैसा motion है ये? accelerated motion है। कैसा motion है ये? accelerated. क्यों? accelerated motion कौन सा motion होता है? जिसमें velocity चेंज होती है, क्योंकि acceleration की डेफिनेशन क्या होती है? Rate of change of velocity. तो velocity तो यहाँ चेंज हो रही है, velocity क्यों चेंज हो रही है? क्योंकि body की motion की डायरेक्शन चेंज हो रही है। डायरेक्शन को कैसे दिखाते हैं? टेंजेंट ड्रॉ करके। हर एक पल पे आप देखोगे तो टेंजेंट की डायरेक्शन अलग अलग है। ओके, टेंजेंट क्या होता है? जो body को, जो सर्कुलर पाथ को किसी पॉइंट पे टच करके जाती है उसको हम टेंजेंट बोलते हैं। ये इस तरीके से, ठीक, ये मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, इसलिए जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। पीछे के क्वेश्चंस देखिए तो आप आराम से इस क्वेश्चन को कर सकते हो। ओके, तो velocity में चेंज होने के कारण ये कैसा motion है? ये accelerated motion है। कैसा motion है ये? uniform motion नहीं है, ये कैसा motion है? accelerated motion है। ओके स्टूडेंट्स, अब ज्यादा डिटेल में इसको नहीं कर रहे हैं क्योंकि पीछे हम क्वेश्चंस आपको बता चुके हैं। तो ये कैसा motion है? accelerated motion है। तो यही इसने पूछा, what type of motion is represented by the tip of the second hand of a watch, is it a uniform accelerated motion? So the answer is second hand of a watch represent uniform circular motion. और uniform circular motion में, uniform circular motion में क्या होता है? speed constant होती है। तो वही हम रीजन बता रहे हैं, क्योंकि speed टिप की क्या है? कांस्टेंट है, लेकिन क्योंकि इसकी velocity चेंज हो रही है, क्योंकि इसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है, तो एक ऐसा motion है, ये है accelerated motion. ओके स्टूडेंट्स, तो ये कैसा motion दिखा रहा है? ये आपको accelerated motion दिखा रहा है। हालांकि यहाँ पे आंसर नहीं लिखा हुआ है, लेकिन आपको दिखाना है, आपको लिखना है finally it is accelerated motion, hence, hence it is, it is accelerated, hence it is accelerated motion. Okay students, note कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16, फिल इन द ब्लैंक्स। ये S Chand का क्वेश्चन नंबर 16 है, पेज नंबर 40 पे आपको मिल जाएगा। अब देखिए इसको तो यहाँ पे फटाफट मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके फिल कर दूंगा, लेकिन इसका अगर पूरा एक्सप्लेनेशन आपको समझना है तो इसके पहले के क्वेश्चंस देख लीजिए, वहां पे आपको हर एक टॉपिक को बहुत डिटेल में क्लियर हो जाएगा। वैसे अब आप फिल कर सकते हो अगर आप देखते हुए आए हो, ठीक है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है if a body moves with a uniform velocity. अब देखिए unifor velocity का क्या मतलब है, थोड़ा सा हम आपको बता दें। unifor velocity का मतलब velocity नहीं चेंज हो रही है। अब बताओ अगर velocity नहीं चेंज हो रही तो acceleration का फॉर्मूला क्या होता है? A is equal to V minus U by T.
ठीक, v माइनस यू क्या होता है, ये v माइनस यू का मतलब चेंज इन velocity होता है, लेकिन velocity तो एक जैसी चेंज ही नहीं हो रही है, यानी कि चेंज इन velocity कितना हो जाएगा जीरो, v माइनस यू कितना हो जाएगा जीरो, चेंज ही नहीं हो रही velocity, तो जीरो बाय टी कितना हो गया जीरो, तो acceleration कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से फर्स्ट पार्ट में हम फिल करेंगे क्योंकि uniform velocity है, velocity नहीं चेंज हो रही है, तो acceleration जीरो होगा। ठीक, ये लीजिए acceleration कितना हो गया zero. Next, the slope of a distance time graph, distance time graph का स्लोप क्या बताता है, ठीक है, ये वाई एक्सिस पे आपने डिस्टेंस लिया और एक्स एक्सिस पे आपने टाइम लिया, मान लीजिए ऐसा ग्राफ आ रहा है, तो ये जो स्लोप है ये क्या बताता है, स्लोप distance time graph का स्लोप क्या बताता है, आप स्लोप कैसे निकालते हो, परपेंडिकुलर बाय बेस, तो परपेंडिकुलर में आपको डिस्टेंस का यूनिट मिलेगा मीटर और बेस में आपको टाइम का यूनिट मिलेगा, तो मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड कौन सी क्वांटिटी का यूनिट होता है, तो जवाब है ये होता है स्पीड का। ओके, क्योंकि इन्होंने डिस्टेंस वर्सेस टाइम ग्राफ बनाया है तो हम स्पीड के बारे में बता रहे हैं, क्योंकि स्पीड का यूनिट भी मीटर पर सेकंड होता है, velocity का यूनिट भी मीटर पर सेकंड होता है, लेकिन velocity हम इसलिए नहीं फिल करेंगे क्योंकि अगर डिस्प्लेसमेंट वर्सेस टाइम बोला होता, अभी उसने क्या बोला डिस्टेंस वर्सेस टाइम, अगर वो डिस्प्लेसमेंट वर्सेस टाइम बोलता तो हम बताते कि भाई इसका जो स्लोप है वो किसको बता रहा है, velocity को, लेकिन अभी इसका स्लोप किसको बता रहा है, स्पीड को बता रहा है। ओके स्टूडेंट्स, तो पार्ट बी में हमने क्या फिल किया, speed. Okay, now next part C, part C में कह रहा है कि the slope of a speed time graph of a moving object gives. अब देखिए अगर कोई मूविंग ऑब्जेक्ट है और उसका आपने स्लोप निकाला, किसका स्लोप निकाला, ये टाइम है, ठीक, और वाई एक्सिस पे क्या है, स्पीड है, स्पीड वर्सेस टाइम ग्राफ का स्लोप आपको क्या बताएगा, ये देखिए ये स्लोप, स्लोप कैसे निकालते थे, पढ़ाया था आपको, परपेंडिकुलर बाय बेस, ये परपेंडिकुलर, यहाँ पे परपेंडिकुलर की यूनिट यानी कि मीटर पर सेकंड, स्पीड की यूनिट मीटर पर सेकंड, और बेस, बेस में क्या है टाइम, टाइम की यूनिट सेकंड, सेकंड से सेकंड मल्टीप्लाई होगा क्योंकि ये वाला सेकंड मीटर पर सेकंड का नीचे आएगा, और second into second second square, metre per second square answer आ गया। मीटर पर सेकंड स्क्वायर कौन सी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट होती है, acceleration की, यानी कि speed-time graph का जो स्लोप होता है वो क्या बताता है हमको, acceleration के बारे में बताता है। ओके, तो यहां से हो गया the slope of speed time graph of a moving object gives acceleration. Okay students, next सवाल आपको कह रहा है पार्ट डी में, in a speed time graph the area enclosed by the speed time curve and the time axis gives the dash of the body. अब ध्यान से चेक करिए, यहां पर क्या कर रहे हैं, speed-time graph है और ये आपका ग्राफ है, इस ग्राफ के अंडर में कितना एरिया होता है, यानी कि इस ग्राफ के अंडर में ये जो एरिया होता है, ये जो एरिया होता है, area enclose by this graph and time axis, ये जो एरिया है, एरिया किसको बताएगा। अब एरिया अगर हम कभी यहां निकालते तो कैसे निकालते, अगर हम यहां कभी एरिया निकालते तो कैसे निकालते, इस ट्रायंगल का एरिया निकालते तो half into base into height, base में क्या आता टाइम का यूनिट सेकंड, और हाइट में क्या आता स्पीड का यूनिट, ठीक, यानी कि मीटर पर सेकंड। सेकंड से सेकंड कट जाता और मीटर बच जाता यहाँ पे, और मीटर कौन सी फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट होता है, तो जवाब है डिस्टेंस का।
डिस्प्लेसमेंट का भी होता है, लेकिन हम यहाँ डिस्टेंस आंसर देंगे। क्यों? क्योंकि स्पीड वर्सेस टाइम पूछा है। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस बाय टाइम होता है। स्पीड का फॉर्मूला डिस्टेंस बाय टाइम और velocity होता है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, ठीक। तो स्पीड वर्सेस टाइम में बेस्ट क्या लग रहा है हमको? डिस्टेंस लग रहा है, ठीक। तो स्पीड वर्सेस टाइम ग्राफ का हमने एरिया अंडर द कर्व निकाला तो उसकी यूनिट कितनी आ गई? मीटर। और मीटर किसकी होती है? डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस, क्योंकि यहाँ स्पीड वर्सेस टाइम है इसलिए हम डिस्टेंस आंसर फिल करेंगे, ठीक है। बहुत डिटेल में जानना है तो पीछे के वीडियोस देखिए आप। The speed time graph, the area enclosed by the speed time curve and the time axis gives what? Gives distance of the body. या डिस्टेंस बाय द बॉडी लिखा है, यानी कि हमें क्या फिल करना चाहिए? Distance travelled by the body, distance travelled by the body. Okay, now last part कह रहा है is it it is possible for something to accelerate but not change its speed if it moves in a dash. Okay, ऐसा कौन सा motion है बताइए, आपको क्लास में मैंने पढ़ाया है, ऐसा कौन सा motion है जिस motion में स्टूडेंट्स, ऐसा कौन सा motion है जिस motion में स्पीड तो आपकी कांस्टेंट होती है लेकिन डायरेक्शन चेंज होती रहती है। तो जवाब है ऐसा motion है uniform circular motion. ओके, ये देखिए, ये एक बॉडी है और ये constant speed के साथ इस सर्कुलर पाथ पे चल रही है, तो हर एक पल इसकी स्पीड तो कांस्टेंट है, मान लो ये 5 मीटर पर सेकंड से चल रही है तो इसकी स्पीड तो कांस्टेंट है, लेकिन हर एक पल इसकी डायरेक्शन चेंज होगी। इस पॉइंट पे ये डायरेक्शन है, इस पॉइंट पे ये डायरेक्शन है, इस पॉइंट पे ये डायरेक्शन है। हर एक पॉइंट पे अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे, टेंजेंट क्या होता है? ये जो एक लाइन होती है जो सर्कल को जस्ट टच करके जाती है, ठीक है ना। तो हर एक पॉइंट पे टेंजेंट की डायरेक्शन अलग अलग आ रही है, इसलिए बॉडी की डायरेक्शन चेंज हो रही है। तो स्पीड कांस्टेंट है बट बॉडी की डायरेक्शन चेंज हो रही है, ठीक है ना। तो यही इन्होंने हमसे पूछा है, is it possible, it is possible for something to accelerate but not change its speed if it moves in. हाँ, तो बॉडी की अगर डायरेक्शन चेंज हो रही है, सुन लो ध्यान से, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे स्पीड कांस्टेंट है, यस सर फिक्स है, स्पीड क्या है, फिक्स है, कांस्टेंट है, लेकिन यहाँ velocity चेंज हो रही है। velocity क्यों चेंज हो रही है? क्योंकि velocity वेक्टर क्वांटिटी है, velocity के पास मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। तो आप इन दोनों में से अगर कुछ भी चेंज हो रहा हो तो हम बोल देंगे velocity चेंज हो रही है, ठीक। तो velocity की डायरेक्शन देखो चेंज हो रही है, इसलिए हम क्या बोलेंगे, velocity की डायरेक्शन चेंज हो रही है, यानी कि velocity चेंज हो रही है। और जब भी velocity चेंज होती है तो कौन सा motion होता है, accelerated motion होता है। भाई एक्सेलरेशन की डेफिनेशन क्या होती है, rate of change of velocity, ठीक। तो velocity चेंज हो रही है यानी कि accelerated motion है। ओके, सो ऐसा कब होता है कि जब उसकी स्पीड ना चेंज हो, स्पीड ना चेंज हो, स्पीड कांस्टेंट हो, फिर भी वो accelerated motion हो। तो जवाब है ऐसा होता है जब body moves in a circular path, जब बॉडी सर्कुलर पाथ में uniform circular motion कर रही होती है, तो body moves in a circular path. ये लीजिए, ठीक। तो ये आपके आंसर हो गए, नीचे से आप आंसर मैच कर सकते हो। ओके, फर्स्ट पार्ट का आंसर है जीरो, सेकंड का है स्पीड, थर्ड का है एक्सेलरेशन, फोर्थ का है डिस्टेंस ट्रेवल्ड एंड फिफ्थ का है सर्कुलर पाथ। ओके, नोट कर लीजिए।